हेलो वेलकम स्टुडेंट्स आज की क्लास में हमको एक नया टॉपिक पढ़ना है वह है वर्ट चे और रिलेटेड वर्ट पढ़ा था जब हमने पार्ट सोज स्पीश देगा था पार्ट सोज स्पीश में भी हमने अड्यक्टिव के बारे में पढ़ा था लेकिन आज हमको ऐसा करना है वो भी हम देखेंगे सबसे पहले अड्यक्टिव के बारे में देखते हैं वर्ट चेंड क्या होती है वह देखते है और वर्ड रिलेटेड ओफ एड्जेक्टिव वह क्या है वह भी देखते हैं तो सबसे पहले देख लेते अड्यक्टिव के बारे में तो दूसरा पॉइंट के लिखा है a word which tells something about noun is called adjectives पहला पॉइंट तो यह देखा कि adjective क्या होते है जो डिस्क्राइब करते है नाउन और प्रोनाउन को लेकिन उसी की साथ साथ एक main point क्या है adjective क्या वो use किसली होता है वो हमें कुछ बता आता है नाउन के बारे में नाउन के बारे में कुछ information देता है वो होते हैं हमारे adjectives अग देखो यहां पर क्या point लिखा है an adjectives comes directly before the noun मतलब कभी-कभी adjective जो होता है वो नाउन के पहले क्या लिखा है comes directly before the noun मतलब कभी-कभी sentence में जो adjective होता है वो noun के पहले आता है जैसे for example यहाँ देखो यहाँ पर man और coat यह जो है यह हमारे nouns है और यहाँ पर यह जो old और यह जो green आया है मतलब old man man के बारे में बताया है man old है young है क्या है चुर्स और Also note coat कोंट किस colour का यहाँ पर बताए क्या कौर्ट का कैसा है लेडर का है या bandwidth कीकी आया वह नहीं बताया है उसमें monopol के बारे में बहला है कलर कलर कैसा बताए green कलर blue color red editorpekt कैसा बताए green color जो भी है तो यहाँ पर क्या बहला है green color तो यहाँ पर हमने क्या बोला an adjective comes directly before the noun मतलब noun के बारे में हमें information मिलती है adjective से noun pronoun दोलों के बारे में और यहाँ पर क्या लिखा है कि noun के पहले कभी-कभी adjective noun के पहले आता है तो इन sentences में मतलब इन examples में क्या था हमारे noun और noun के पहले हमारा adjective आया था अब second point देखो क्या है an adjective can come after the noun मतलब इसके पहले वाले case में क्या था before the noun मतलब adjective noun के पहले आया था लेकिन इस case में क्या है an adjective can come after the noun मतलब noun के बाद में देखो example में this dress was old अब यहाँ पर जो dress है यह हुआ noun इसके बारे में बताया है color बोला है यहाँ नहीं मतलब यहाँ पर क्या बोले यह तो dress new old इसके बारे में बता है तो dress dress यह old है तो यहाँ पर यह जो old है यह हमारा adjective अब second point देखो it looks green मतलब यह जो है it looks looks जो ही हमारा नाउ और यह हो गया हमारा adjective बता क्या रहा है वो green color का है ठीक है तो यह सारी information थी हमारा adjective के बारे में सबसे पह adjective use होते है नाउन और प्रनाउन के लिए information देने के लिए मतलब नाउन और प्रनाउन के बारे में वह हमको बताते है sentence में इसके बाद second point क्या है a word which tells something more about noun is called adjective basically adjective नाउन के बारे में information दे रहा है तब वह होता है अब उसके बाद second piece में क्या देखा वो देखा an adjective comes directly before the noun मतलब कभ adjective होता है वह नाउन के पहले जैसर आता है उसके बाद उसके गाने का जो लास्ट का वर्ड होता है उसका जो लास्ट अक्षर आता है वह अक्षर से हम दूसरा गाना शुरू करते हैं हमारी जो वर्ड चैन है वह उसी तरह से अब देखो पहला देखो यहां पर लिखा है हमने गुड गुड क्या है गुड हमारा यहां पर यह रही है इंसे गाने का आखरी बोल लगे के विद्शर उसे हमारा नया गाना शुरूता उसी तरह से कभी कर अपके एक्जाम में पूछा जाता है उस बहुत ज़रूरी है और आप इसको एक ऐसे गेम की तरह भी खेल सकते हैं जब आपको पढ़ा ही नहीं है आपके पास फ्री टाइम है तो इस तरह से आपके इस से वर्ट सबको जादा-जादा वर्ट के बारे में इंफॉर्मिशन मिलते हैं आपको वर्ट का जो नौलेज है वह बढ़ता है तो दे अब टॉल का जो लास्ट लेटर है वो है ल, ल से हमारा नया वर्ड स्टार्ट हुआ है, लॉंग, ल, मतलब स्टार्टिंग वर्ड है इसका, और इसका एंडिंग कहां पे हुआ है, जी से हुआ है, तो हमारा नेक्स्ट वर्ड जो है, ग्रेट, ग्रेट का जी जो है, इसकी स् अब हमारी first वाले वेड़ चेंज, खता हुए, यहां से नहीं कि हम लोग यहां पर चाहो तो इसके आगे शुरू कर सकते हो, T से आपको जो लिखना है अब यहां से आगे से शुरू कर सकते हो, ठीके, अब यहां पर देखो, second वाले इसमें देखो, यहां पर लिखा है word brave, ठी ठीके, brave, starting B से, इसके पहले कोई word होगा, जो B पर end हुआ होगा, तो इसको हम B से start किया, अब देखो, यह end हुआ है E पर, तो हमारा नया word जो है, expert, start हुआ है E से, और end हुआ है T पर, ठीके, अब यह जो नया word आया है, यह T पर end हुआ था, तो यह कहां पर start हुआ, T से start तो जाके end हुआ है N पर, अब नया word, नया word start हुआ है N से, और end हुआ है W पर, और उसके बाद का last word है, उसको भी देखो start W से हुआ है, और end T पर हुआ है, यहां पर यह chain खत्म हुआ, अब चाहो तो इसके आगे इसको, अगर आपको और interesting करना है, और पढ़ने में interest आ रहा ह अब देखो next, यहां पर poor, यह सभी जो words है, यह सभी adjective है, यही मतलब किसी ना किसी को जैसे describe, noun को यह pronoun को describe करने के लिए, sentence में से किसी को भी use कर सकते है, तो यह सभी words जो है, वह adjective है, और यह adjective की word chain है, मतलब एक start हुआ है, उसके end से नया word start हुआ है, अब इसके end से यह word start यहां पे देखो, पे start हुआ हो है, तो इसके पहले का कोई word होगा जो पे end हुआ होगा, अब यहां पर यह आया word है, cutter हुआ है, जो end हुआ है, ओ यह consteh, और इसके बाद का जो नया word है, वह start हुआ है,えて और इसके बाहन k बाद अला word, obviously, ती से start हुआ है, end हुआ है, य प साथ हुआ और एंड हुआ जी इसके बाद वाले भी है तो आप चाहो तो कर सकते हो उसी तरह से हमारी वर्ड चेन है एक अंताक्षरी समझ लो वर्ड की किसमें स्रिफ एडजेक्टिव बाकी किसी तरह के वर्ड यूज नहीं हुए यहां पर ना प्रनावन आया है ना नावन आया है कुछ भी नहीं ना प्रेपोजिशन साय ना कंजुंक्शन ना ही इंडर्जे ऑबीच में सही अड्जेक्टिव हैं भीच में यहां पर जिखा है और यह कि यहां पर पहला लिखा मिया को selfies नैइक्есल डेखें कुछ वर्ड लिखें आपको पताया एक्जाम में आपको इस तरह से आता है ज्यसे परेग्राफ raises और जो भी है उसमें से आपको Tack्तिक और वर प्रविज़ी एसे में लिका होता है इसे को उसे रिलेटेट फी लिखना है तो रीलेटेड वर्ड का मूनिंग ही होता है कि आपको फूसके आठेक्टीव लिखना है वहां पे आपको 9 वैंगसे हैं यहां पर हमारा नाओं पर एक कसे वसारे वड्द यहां पर लिखे है वो सभी उसके एडजेक्टिव है पहला है good book obviously अच्छी होती है हमारे लिए good डुसरा important important है उससे related word adjective उसके बाद helpful book हमारे लिए helpful भी होती है long कोई छोटी book होती है कोई बडी बुक होती हो बहुत long book होती है ठीक है वैलुएबल ऑविसली बुक है वैलुएबल है ठीक उसको बहुत राइस से नहीं ऐसे भी बुक हमारे लिए बहुत बुक हमारे लिए वैलुएबल होती है आप प्राइस से बोलो या फिल जिस तरह से भी आप चाहो उस तरह से और उसके बाद इजी भी होती है हाड भी होते इसके अलावा भी बहुत सारे वर्ड एडजेक्टिव लिख सकते हो बुक के लिए यहां पर मैंने स्रिप 1 2 3 4 5 6 सिर्फ हमने यहां पर 6 एडजेक्टिव लिखे हैं आप चाहो तो मोर्दान इससे जादा लिख सकते हो इसको ना वे गेम की तरह भी ले सकते हो इ यहां बुड से स्टali किया यहां पूण से स्ट ग्तर कर सकते हैं अब चाहो तक स्टो तक फिन से सटार्ट कर सकते हो लिख नंनल सलिग हैं आप जसतरा से इस में से कोई बी वर्ड चेंड कर सकते हो बहुत लंबी この आप चाहो तो उसको more than hundred word की वे एक word chain बना सकते हो ठीक है तो यहाँ पर था क्या है related word of adjective हम यहाँ पर words मतलब यह हमारा जो book जो है ना यह हमारा noun है ठीक है book जो हमारा है वो हमारा noun है और यह जो सभी है ना यह जो सभी लिखा है हमने यह सब हमारे adjectives है ठीक है यह सभी हमारे adjectives है तो देखो अभी इसके बादवाले देखते है यह था book के लिए अब इसके बादवाले में लिखा है tree tree है tree noun है इसके यह सभी adjectives है पहला big tree है big small जो भी है अब चाहो small लिको कुछ भी यहाँ पर old new old जो भी है tree चोटा है new है बहुत पूराना है old है large मतलब big large और big में और फड़क है मतलब big जो है बड़ा हो गया large मतलब बहुत ऐसे फैला हुआ होता है बहुत large होता है tree उस तरह से तो चाप large जो भी है अब इसके बाद नीडी मतलब tree जो होता है मतलब जो भी हमें खाना चाहिए होते हमारी जो नीड है वह सभी हमारे tree से पूरी होती है plants जो होते है trees जो होते हो हमारी नीड को पूरा करते है तो यहां पर नीडी एक adjective आ गया इसके बाद nice obviously trees nice है एक adjective आगा उसके बाद helpful trees helpful होती हमारे लिए आप चाहो तो इससे अलावा भी बहुत सारे words ले सकते हो तो देखो आज की class में हमने यह सब कुछ पढ़ा है word chain के बारे में और related words of adjective सबसे पहले हमने देखे आजेक्ट्व के बारे में किसलिए उसके बाद हमने देखा था word chain और इसके बाद हमने देख सकते हो word chain या फिर खिलने के लिए भी उसकर सकते हैं कि इसमें गिम भी होता है हमारा नॉलेज भी बढ़ता है तो हम लोग next class में नए topic के साथ मिलेंगे so thank you for today